नमस्कार, मैं हूं विनय मिश्रा, आप देख रहे हैं HW news. Madras high court के चीफ जस्टिस संजीव बनर्जी को सोमवार को मेघालय की हाई कोर्ट के अगले चीफ जस्टिस के रूप में ट्रान्सफर कर दिया गया। इस ट्रान्सफर को लेकर खूब विवाद हुआ, बवाल मचा। वहीं सुप्रीम कोर्ट की कॉलेजियम जो ऐसे ट्रान्सफर को लेकर फैसले लेती है, उसके निर्णय को लेकर भी लोग सवाल उठा रहे हैं। कानून मंत्रालय में न्याय विभाग ने न्यायमूर्ति बनर्जी के ट्रान्सफर को लेकर एक ट्वीट किया है। न्याय विभाग ने अधिसूचना का संदर्भ देते हुए कहा कि भारत के संविधान के तहत प्रदत्त शक्ति का इस्तेमाल करते हुए राष्ट्रपति ने प्रधान न्यायाधीश यानी सीजेआई से परामर्श के बाद मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस संजीव बनर्जी को मेघालय हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में ट्रान्सफर किया है। 16 सितंबर को हुई बैठक में चीफ जस्टिस एनवी रमना की अध्यक्षता वाले सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जस्टिस बनर्जी के तबादले की सिफारिश की थी। हालांकि इस फैसले को 9 नवंबर को सार्वजनिक कर दिया गया था। इस फैसले पर जमकर विवाद हुआ। मद्रास हाई कोर्ट के वकील इस फैसले के विरोध में उतर गए। आखिर बवाल क्या हुआ? मद्रास बार एसोसिएशन और मद्रास हाई कोर्ट एडवोकेट्स एसोसिएशन ने इस बारे में बयान जारी कर सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम से अपने फैसले पर फिर से विचार करने को कहा था। कई वकीलों ने हाई कोर्ट के बाहर प्रदर्शन भी किया। वहीं संजीव बनर्जी का तबादला मेघालय किए जाने का विरोध करते हुए मद्रास हाई कोर्ट के 200 से अधिक वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एनवी रमना और सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम को चिट्ठी लिखी और इस फैसले पर फिर से विचार करने का अनुरोध किया। वकीलों ने 11 नवंबर को यह चिट्ठी लिखी थी और इसमें चीफ जस्टिस को संबोधित किया गया है और इसकी कॉपियां कॉलेजियम के अन्य सदस्यों को भी भेजी गई थी। इस चिट्ठी में तबादले के प्रस्ताव को ईमानदार और निडर न्यायाधीश के खिलाफ दंडात्मक कदम बताया गया था। इस 12 पन्नों के ज्ञापन में वरिष्ठ अधिवक्ता आर वैगई और वी प्रकाश समेत 337 वकीलों ने हस्ताक्षर किए थे। इसमें कहा गया है कि चीफ जस्टिस बनर्जी का 75 न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या वाले मद्रास हाईकोर्ट से मेघालय हाईकोर्ट में ट्रान्सफर चिंताजनक प्रश्न उठाता है, जिसमें मौजूदा समय में न्यायाधीशों की संख्या केवल 2 है। वकीलों ने चिट्ठी में कहा है कि उन्हें निष्पक्ष माना जाता है, वह न्याय प्रणाली के कामकाज में सुधार के लिए सभी वर्गों से सुझाव लेते थे और न्यायपालिका को मजबूत करने के लिए उन्होंने सक्रिय कदम उठाए हैं। वकीलों ने चिट्ठी में लिखा कि हर कुछ महीनों में नेतृत्व में बदलाव सिर्फ हाईकोर्ट के प्रशासनिक कामकाज पर ही प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता इसका, बल्कि हाईकोर्ट कॉलेजियम द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण फैसलों में भी देरी होगी। इस 12 पन्नों की चिट्ठी में वकीलों ने कहा कि बेहतर प्रशासन के लिए ट्रान्सफर जरूरी होते हैं, लेकिन बार-बार सदस्यों और आम जनता को पता होना चाहिए कि जिस अदालत में हर साल 35,000 मामले आते हैं, वहां के चीफ जस्टिस को ऐसी अदालत क्यों भेजा जा रहा है जहां मुकदमों की संख्या 70 से 75 ही रहती है। वकीलों ने कहा कि जस्टिस बनर्जी का भ्रष्टाचार और अक्षमता को जरा भी सहन न करने का स्वभाव सराहा जाता है। वकीलों का एक दूसरा तबका भी है जिसने जस्टिस बनर्जी द्वारा किए गए कामों को न्यायपालिका की छवि बिगाड़ने वाला करार देते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी।
तमिलनाडु में भाजपा से जुड़े वकीलों का विंग उन वकीलों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहा है जो मद्रास हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का मेघालय हाईकोर्ट में तबादला करने का विरोध कर रहे हैं। तमिलनाडु बीजेपी वकील विंग के एडवोकेट आरसी पॉल कनगराज ने एक ज्ञापन में भारत के राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश और अखिल भारतीय बार काउंसिल को सौंपे गए एक ज्ञापन में वकीलों के एक समूह के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है, जो अनावश्यक विरोध से न्यायपालिका की खराब छवि पेश कर रहे हैं। आपको कुछ फैसलों के बारे में भी बता देते हैं जिनका संजीव बनर्जी जिन फैसलों का वे हिस्सा रहे थे। इस साल अप्रैल में मद्रास हाईकोर्ट ने कहा था कि देश में कोरोना संक्रमण के सेकेंड वेव के लिए चुनाव आयोग जिम्मेदार है, क्योंकि देश के पाँच राज्यों में चल रहे विधानसभा चुनाव में वह कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करवाने में असफल रहा है। जस्टिस संजीव बनर्जी ने कहा था कि आपके चुनाव आयोग पर मर्डर चार्ज के आरोप में मुकदमा चलाया जाना चाहिए। Covid 19 management, vaccine procurement, oxygen distribution को लेकर जस्टिस बनर्जी ने केंद्र सरकार के खिलाफ कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया था। मद्रास हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजीव बनर्जी और जस्टिस पी डी ऑडी केसवालू की पीठ ने सितंबर महीने में डिजिटल मीडिया से जुड़े नए आईटी नियमों को लेकर फैसला सुनाते हुए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मध्यमवर्ती दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम के 2021 के कुछ उपबंधों पर रोक लगा दी है। बेंच ने इस मामले की सुनवाई के दौरान कहा कि याचिकाकर्ताओं की इस दलील में प्रथम दृष्टया आधार यह है कि सरकार द्वारा मीडिया को नियंत्रित करने का तंत्र प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक दोनों मीडिया को उनकी आज़ादी और लोकतांत्रिक सिद्धांतों से वंचित कर सकता है। उन्होंने पुदुचेरी में बीजेपी द्वारा कथित तौर पर आधार कार्ड के जरिए गलत तरीके से वोटरों के मोबाइल नंबर इकट्ठा करने के मामले में भी सख्त रूप अपनाया था और justice S K Rajan panel को नीट पर अपनी रिपोर्ट के साथ आगे बढ़ने की अनुमति देने के लिए एक बीजेपी नेता की याचिका को भी खारिज कर दिया था। इन सभी फैसलों को बीजेपी की मोदी सरकार के खिलाफ कहा जा सकता है। कई लोग यह भी सवाल उठा रहे हैं कि क्या जस्टिस बनर्जी को सजा देने के लिए उनका ट्रांसफर मेघालय हाईकोर्ट में किया गया है। हालांकि विवादों के बीच मद्रास हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजीव बनर्जी मेघालय हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यभार संभालने के लिए 17 नवंबर की सुबह चेन्नई से निकल गए। जस्टिस बनर्जी को 22 जून 2006 को एक स्थायी न्यायाधीश के रूप में कलकत्ता हाई कोर्ट की खंडपीठ में पदोन्नति उनको मिली थी, जिसके बाद इसी साल यानी 2021 में उन्हें मद्रास हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया था। अपने सहयोगियों को फेयरवेल मैसेज में मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजीव बनर्जी ने अपने कार्यस्थल की सामंती संस्कृति को ध्वस्त करने में सक्षम नहीं होने के लिए खेद व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि मुझे खेद है कि आपको मुझे लंबे समय तक रखना पड़ा। मैं आपके पूर्ण सहयोग की सराहना करता हूं। मुझे खेद है कि मैं उस सामंती संस्कृति को पूरी तरह से नष्ट नहीं कर सका जहां आप नौकरी करते हैं। फेयरवेल मैसेज के तौर पर जस्टिस संजीव बनर्जी ने एक चिट्ठी लिखा था, जिसमें वो आगे लिखते हैं कि रानी और मैं इस खूबसूरत और गौरवशाली राज्य में हर किसी के लिए हमेशा रेडी हूँ।
मैं व्यक्तिगत रूप से आपको अलविदा न कहने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। आप देश के सर्वश्रेष्ठ लोगों में से हैं। चीफ जस्टिस बनर्जी ने 4 जनवरी 2021 को Madras High Court के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कामकाज संभाला और वह नवंबर 2023 में रिटायर हो सकते हैं अगर वे सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाते हैं तो। एक इंटरेस्टिंग बात आपको और बताते हैं। इससे पहले 2019 में Madras High Court की मुख्य न्यायाधीश रहीं जस्टिस विजया के ताहिल रमानी का तबादला भी मेघालय हाई कोर्ट में किया गया और उन्होंने इसके बाद इस्तीफा दे दिया। बॉम्बे हाई कोर्ट की कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के पद पर काम करते हुए जस्टिस ताहिल रमानी ने मई 2017 में बिल्किस बानो सामूहिक बलात्कार मामले में सभी 11 व्यक्तियों को दोष सिद्धि और उम्र कैद की सजा को बरकरार रखा था। शीर्ष अदालत ने इस मामले को गुजरात की अदालत से महाराष्ट्र में ट्रान्सफर किया था। उन्होंने मेघालय हाईकोर्ट में अपने तबादले और मामले में पुनर्विचार की अपनी याचिका खारिज किए जाने के बाद विरोध दर्ज कराने के लिए 6 सितंबर को अपना त्यागपत्र सौंप दिया और राष्ट्रपति ने 20 सितंबर 2019 को उसे स्वीकार कर लिया था। इस पूरे मामले को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे हैं वह यह है कि क्यों सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने अपने फैसले को सार्वजनिक करने में इतना समय लिया। कुछ सालों के भीतर justice Sanjib Banerjee Madras high court के दूसरे ऐसे चीफ जस्टिस हैं जिन्हें इस तरह से डिमोट किया गया। क्या यह ऐसा हाई कोर्ट बनता जा रहा है जिसके जजों की काबिलियत इतनी भी नहीं कि उन्हें किसी बड़े अदालत का चीफ बनाया जा सके? वे कौन से कारण रहे होंगे जिनके कारण जस्टिस बनर्जी का Demotion हुआ? क्या उन्हें सत्ता के विरोध में दिए गए फैसलों की सजा मिली है? सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम किन बातों को ध्यान में रखकर जजों का तबादला करती है? ये सभी सवाल एक बड़े सवाल की ओर खामोशी के साथ इशारा करते हैं। वो सवाल यह है कि न्यायपालिका आज के दौर में कितनी स्वतंत्र है। हम उम्मीद करते हैं कि सरकारों के लिए समय-समय पर जवाबदेही तय करने और सरकारों की कार्यप्रणाली में पारदर्शिता के लिए प्रयत्नशील न्यायपालिका आने वाले दिनों में अपने फैसलों को लेकर भी पारदर्शी होगी, जिससे लोगों को उसके फैसलों को समझने में और भी कोई कठिनाई नहीं होगी। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है? कमेंट कर हमें ज़रूर लिखें। धन्यवाद।